Hello friends, welcome to my YouTube channel. कैसे हैं आप सभी? तो आज हम बात करेंगे nft के विषय में, non fungible token. तो इसमें हम तीन कीवर्ड हैं, non fungible token. सबसे पहले हम टोकन की बात करते हैं कि टोकन होता क्या है। जैसे आपको सिंपल भाषा में समझाया जाए कि जैसे आप किसी बड़ी दुकान पे जाते हैं तो वहाँ पे जाने के बाद आप सबसे पहले काउंटर के पास जाते हैं। काउंटर पे आप पे करते हैं कि जैसे मुझे दस समोसे ख़रीदने हैं या दस ब्रेड ख़रीदने हैं या जो भी आइटम ख़रीदना है, तो आप क्या करते हैं, पहले उसको पेमेंट कर देते हैं। उसके पश्चात वो आपको एक टोकन देता है कि भाई इस टोकन से आप फिर वो टोकन आप ले जाकर दूसरे काउंटर पर देते हो जहाँ से आपको सामान मिलता है। तो इस तरह का ये हो गया एक बेसिक कंसेप्ट कि ये टोकन है। जैसे अब से कुछ साल पहले या अभी भी कुछ छोटे बैंकों में क्या होता है कि जैसे आप पहले फॉर्म भर के जमा देते हैं कि फॉर्म भर दिया आपने, उसके पश्चात आपने कहा कि भाई मेरे को एक हज़ार रुपये निकालने हैं, तो बैंक वाला क्या करता था, पहले आप पहले काउंटर पे जाते थे तो वो आपका फॉर्म रख लेता था, उसके पश्चात आपको एक टोकन दे देता था, फिर कहता था कि जब आपकी बारी आएगी आप टोकन के हिसाब से उस काउंटर से, कैश काउंटर से जाके आप पेमेंट ले लीजिएगा। तो सेम वही कंसेप्ट यहाँ पे है। जब आपका नंबर आता था वो बैंक के आप दूसरे काउंटर पर जाते थे, आपको पेमेंट मिलता। तो इसी तरह से जो टोकन है, cryptocurrency की जो केस की बात करें हम, हम cryptocurrency से संबंधित ही हम टोकन की बात करेंगे। तो ये जो टोकन होता है ये यूनिक इसकी अपनी आइडेंटिटी होती है, अपनी अलग इसकी ब्लॉकचेन होती है, और ये ब्लॉकचेन पे इसका जितना भी ट्रांजिशन होता है वो स्टोर रहता है। फिर इसका स्पेसिफिक यूज होता है कि हम किस पर्पज़ से इसको यूज कर रहे हैं, और इसके अंदर एक एसेट्स यानी कि एक एसेट की तरह होता है, यानी कि इसका अपना एक वैल्यू होती है। तो ये टोकन की बात होगी। अब हम आते हैं कि ये नॉन फंजिबल क्या चीज़ है। पहले इससे पहले हम समझ लेते हैं कि फंजिबल क्या है। फंजिबल जैसे कि आपके पास दस रुपये या बीस रुपये का नोट है तो एक फंजिबल आइटम है, उसको आप दस बीस रुपये किसी दूसरे आदमी से भी रिप्लेस कर सकते हैं। या जैसे मेरे पास ये पेन है, ये मैं दूसरी दुकान से भी जाके ख़रीद सकता हूँ, तो ये भी फंजिबल आइटम है, यानी कि रिप्लेसेबल है, यानी कि जो चीज़ें रिप्लेसेबल है वो फंजिबल है, बट जो चीज़ें रिप्लेस नहीं हो सकती वो नॉन फंजिबल है। तो जैसे रजिस्टर ख़रीदा, रजिस्टर हम किसी भी दुकान से ख़रीद सकते हैं। रजिस्टर करने के बाद हमने अपनी हैंड राइटिंग में एक नोट्स बनाया तो वो नॉन फंजिबल है, क्योंकि उसके अंदर मेरी हैंड राइटिंग है। जो मेरी हैंड राइटिंग है उसकी वजह से वो नॉन फंजिबल हुआ और नॉन रिसीवेबल है। तो नॉन जो नॉन फंजिबल आइटम्स, आइटम्स हैं वो रिप्लेसेबल नहीं होते, वो एक्सचेंजेबल नहीं होते, वो रिप्लेसेबल नहीं होते। जैसे हम अगर एक छोटे से उदाहरण की बात करें तो जैसे हमारे पास दो कारें हैं, एक टाटा कंपनी की है, एक हुंडई कंपनी की। तो है तो ये कारें, बट ये एक दूसरे से रिप्लेसेबल नहीं है क्योंकि इनकी कंपनी अलग अलग है। तो ये नॉन फंजिबल आइटम में आती हैं। तो आप समझिए कि नॉन फंजिबल और फंजिबल होता क्या है। अब हम बात करेंगे कि nft के में ज़रूरत क्या महसूस हुई, क्या, क्यों हम nft का प्रयोग की बात कर रहे हैं आज के समय। तो nft के जो प्रयोग की बात है वो इस तरह से है कि बिफोर nft क्या होता था कि जो भी हमारी म्यूजिक होती थी, वीडियो होती थी, पेंटिंग होती थी, आर्ट्स होती थी, इनको क्या है कि कोई भी आदमी ने कॉपी पेस्ट किया और यूज कर लिया। बट जैसे nft आया, इसने क्या किया, इनको एक यूनिक आइडेंटिटी दे दी। nft से क्या हो रहा है कि यूनिक आइडेंटिटी आ रही है। जैसे आपने कोई पेंटिंग बनाई या आर्ट बनाया, ये आर्ट बनाया आपने एक, आपने क्या किया, इसको एक आईडी दे दी। आईडी देने के बाद ये एक आपकी एक nft बन गई। उसी तरह से हम आपने दूसरा कोई आर्ट बनाया, उसको आईडी टू आ गई, उसको आईडी टू दे दी, तो ये nft टू हो गई। यानी कि जो, जो हमारी nft है वो इक्वल नहीं होगी और उसका जो ट्रांजिशन है वो ब्लॉकचेन के ऊपर सेव होता है, स्टोर होता है। तो जो हमारी ब्लॉकचेन है उस पर हर ट्रांजिशन का रिकॉर्ड रहता है और हर nft का अपना एक ब्लॉकचेन होता है। जैसे ये हमारे ईथर है, बीएनबी है, पॉलीगन है, सोलाना है, इनकी अपनी अपनी हर, हर cryptocurrency की एक अपनी अपनी आइडेंटिटी होती है, अपना ब्लॉकचेन होता है और ब्लॉकचेन होता है। तो इस तरह से हम समझ गए होंगे कि इसका यूज क्या है। तो nft को यूज करने के लिए हमें क्या है कि जैसे हम किसी नेटवर्क पर जाते हैं तो हम वहाँ पे उसका यूज कर सकते हैं। nft होता क्या है, तो nft में cryptocurrency का यूज कैसे है, क्योंकि जब हम कोई अपनी कोई भी आर्ट बेचेंगे तो उसको आइडेंटिटी देने के बाद जो हम nft हम क्रिएट करेंगे उसको बेचने के लिए हम उसको किसी नेटवर्क पर लेके जाएंगे, ब्लॉकचेन पर लेके जाएंगे। जैसे हमारे पास इथेरियम का नेटवर्क है, पॉलीगन का नेटवर्क है, तो जब हम वहाँ इसको बेचेंगे तो वहाँ पे हमको बेचने के लिए उस ब्लॉकचेन और cryptocurrency की यानी कि टोकन की ज़रूरत होगी। तो जो टोकन जनरेट होगा वो हमारी एक यूनिक आइडेंटिटी होगी, यानी कि जो है ना हमारी जो nft होगी वो एक यूनिक होगी और उसके थ्रू हमारे आइडेंटिटी के रूप में वो हमारे पास आएगी। आज के समय में अभी तो हम बहुत अर्ली स्टेज में हैं, लोग अपनी ट्वीट तक को बेच रहे हैं, ऑनलाइन आर्ट्स बना के बेच रहे हैं, पेंटिंग बेच रहे हैं। तो अब ये बहुत ही अर्ली स्टेज है, तो जैसे जैसे ये बढ़ता जाएगा तो हम इसके विषय में और जो है काफ़ी जागरूक होते जाएंगे। तो nft को जो है बेचने के लिए जैसे हम इथेरियम पे बेचते हैं तो वो कुछ कैश फीस यानी कि एक तरह से चार्ज लेता है हल्का फुल्का, लेकिन अगर आप पॉलीगन नेटवर्क पे बेचते हैं तो अभी वहाँ पे कोई चार्ज नहीं है। तो आप इसको जाके एक बार देखें कि आखिर nft होता क्या है, इसके बारे में थोड़ी भी जागरूकता बढ़ाएं, सीखें कि क्या है क्या नहीं है। और मेरी वीडियो कैसी लगी इसी से हम बताएं और कमेंट करें और दोस्तों को शेयर करें, लाइक और सब्सक्राइब अवश्य करें।